नमस्कार दोस्तों, मेरे इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं अप स्टॉक्स के मोबाइल एप्लीकेशन में लॉगिन हो चुका हूँ। चलिए देखते हैं आज का ट्रेड कैसा था मेरा। तो आज का ट्रेड आप देख सकते हैं, आइसर मोटर में मैंने ट्रेड लिया हुआ था। इंट्राडे में मैं पोजीशन बनाया था। साथ ही मुझे जो लॉस हुआ वो दो सौ उन्नीस रुपये का है, जो कि ज़्यादा नहीं है। चलिए देखते हैं मैं ऑर्डर किस किस टाइम में प्लेस किया था और किस किस प्राइस में मैं प्लेस किया था और मुझे किस रेट में स्टॉक मिला है। तो मैं सेल ऑर्डर, सबसे पहले सेल ऑर्डर जो प्राइस डाला था सेल ऑर्डर के लिए एस एल एम में, वो था इक्कीस तिहत्तर का ऑर्डर मैंने ट्रिगर लगाया हुआ था इक्कीस तिहत्तर में, लेकिन जो मुझे मिला है वो है इक्कीस सौ सत्तर रुपये के भाव से। चलिए टाइम देख लेते हैं। टाइम हम देख पा रहे हैं कि मैंने जो ट्रेड लगाया था वो उसका टाइमिंग था नौ बजकर पच्चीस मिनट का। अब चलिए देखते हैं बाई ऑर्डर के लिए जो मैंने ट्रेड लगाया था वह किस भाव में लगाया था। तो जो बाई ऑर्डर के लिए लगाया था वो इक्कीस सौ अंठानवे रुपये के भाव में मैंने ट्रेड लगाया था। इसका जो टाइमिंग था वो भी सेम टाइमिंग था, नौ बजकर पच्चीस मिनट में ही मैंने यह ऑर्डर भी प्लेस किया हुआ था। इसके बाद मार्केट नीचे आया, इसके बाद वापस ऊपर गया, फिर नीचे आया, इसके बाद फिर ऊपर चल दिया लास्ट में। इस तरीके से आज दिन भर का आइसर मोटर के शेयर में मूवमेंट चलता रहा। इस दौरान मैं बीच में शेयर के भाव को नहीं देखता हूँ, शेयर में चार्ट को नहीं देखता हूँ, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं रहता है। अगर आप भी इसी तरीके से इसी तरीके से किसी काम में बिजी हो जाते हैं, किसी काम में करते हैं, आपके पास भी इस चार्ट देखने का टाइम नहीं है, मार्केट को देने का टाइम नहीं है, और अगर आप भी मार्केट से कुछ पैसा कमाना चाहते हैं तो हमारे सिस्टम से आप जुड़ सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप करके जानकारी हासिल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैं ये ऑर्डर इस टाइम पे प्लेस किया था और नीचे एक साइड इस पॉइंट पे प्लेस किया था। मार्केट आया नीचे, वापस गया, फिर आया, फिर वापस घूम गया। इस वजह से मुझे लॉस हुआ। अगर ये वापस नीचे आ जाता तो मुझे अच्छा मुनाफा रहता आज का दिन भी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। बीच बीच में लॉस होता ही रहता है। स्टॉक्स मार्केट का रूल ही है, जहाँ लॉस होना आम बात है, लॉस होगा ही। उस लॉस से हम अगर नहीं डरते हैं तो हमारे लिए बहुत अच्छा होता है, हम अच्छे प्रॉफिट्स कमा सकते हैं स्टॉक मार्केट से। लेकिन अगर हम अप, इससे मिलने वाले लॉस से डर जाएं, उस डर के वजह से हम एग्जिट कर जाते हैं या प्रॉफिट आए हुए पे हम लालच करने लगते हैं और एग्जिट कर जाते हैं, तो उस दौरान भी हम लॉस ही करते रहते हैं। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हम पूरा स्टॉप लॉस लेते हैं, जितना हम चुने हैं उतना, लेकिन टारगेट को पूरा नहीं ले पाते हैं बीच में एग्जिट होने की वजह से। तो ऐसा करने से जो मिलना रहता है प्रॉफिट वो भी नहीं मिल पाता है। इस वजह से अकाउंट धीरे-धीरे करके नीचे की ओर आने लगता है हमारा। तो आपने देखा मेरे आज का जो ट्रेड लिया हुआ था उसमें किस तरीके से मुझे लॉस हुआ। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले दिन प्रॉफिट या लॉस पोजीशन के साथ में।